संयुक्त किसान मोर्चा के द्वारा jantar mantar पर किसानों की महापंचायत बुलाई गई। इसके चलते राजधानी दिल्ली की अलग अलग जगहों पर भारी ट्रैफिक जाम देखने को मिला। नेशनल हाईवे 9 और नेशनल हाईवे 24 को पूरी तरह से बैरिकेडिंग के द्वारा रोका गया। इसी बीच delhi police काफ़ी ज़्यादा सतर्क नजर आई। गाजियाबाद में राकेश टिकैत को हिरासत में लिया गया और हिरासत में लेने के बाद छोड़ दिया गया। इसी बीच राजधानी दिल्ली के jantar mantar पर किसानों का पहुंचना शुरू हो गया है। काफ़ी ज़्यादा तादाद में किसान वहां पहुंच रहे हैं। jantar mantar पहुंचे किसानों की तस्वीरें सोशल मीडिया पर सामने आ रही हैं। किसानों की महापंचायत की वजह से jantar mantar पर भारी पुलिस बल को तैनात किया गया है। हालांकि jantar mantar पहुंचने वाले किसानों को किसी भी तरह से रोका नहीं जा रहा है, वहां पर बैरिकेडिंग नहीं की गई है। गौरतलब है, इससे पहले kisan andolan भारतीय किसान यूनियन ने लखीमपुर खीरी का रुख किया था और दिल्ली का रुख आज किया। वहीं सातों बॉर्डर जो दिल्ली के हैं उन पर भारी बैरिकेडिंग की गई है। जहां एक तरफ लगातार किसान दिल्ली पहुंच रहे हैं, वहीं आपको बता दें बढ़ती भीड़ के चलते राजधानी दिल्ली में धारा 144 को लागू कर दिया गया है। गौरतलब है, इस बार kisan andolan की नींव किसानी मुद्दों के साथ साथ देश में बढ़ रही बेरोजगारी को लेकर भी है और साथ ही साथ इन मुद्दों में एक मुद्दा अग्निपथ स्कीम को वापस लेने का भी बताया जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी का विरोध करते हुए काफ़ी ज़्यादा तादाद में लगातार किसान jantar mantar की ओर बढ़ रहे हैं, जिसके चलते एहतियातन पुलिस ने पुख्ता इंतजाम किए हैं। ड्रोन से निगरानी की जा रही है और किसी भी अप्रिय घटना से निपटने के लिए राजधानी दिल्ली में धारा 144 को लागू कर दिया गया है। देश और दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक पहुंचता रहे हमारा हर लेटेस्ट अपडेट।